आप देख रहे हैं SPT News इस वक्त की खास ख़वर कुछ इस प्रकार है जौडन हद्यकान में गैंक्सर को पनाह देने वाला यूवक दो दिन के पुलिस रिमान पर इन आरोपियों के शिनाक्त परेड दो दिन बाद श्री गंगानगर में जौडन हद्यकान में सोपू गैंक के बदमाशों को अपने घर में पनाह देने वाले यूवक को आज शनिवार दोपहर अदालत में पेश करके रिमान पर लिया गया है इस यूवक के साथ गिरफतार तेनी यूवकों को नियाएक हिरासत में भेज दिया गया है जेल में समवार को इनकी शिनाक्त परेड होने की संभावना है जवाहन अगर पलिस्थाना प्रभारी प्रशान्त कौशिक ने बताया कि 22 माई को जिम में जॉडन की हत्या करने के आरोप में हरदीप सिंग उर्फ संधू, आकाश शोहान, विक्रम जीज सिंग उर्फ विक्की टहला, धोलू ब्रामन को गिरफतार किया गया था धोलू ने अपने गाउं भूकरका में इन बदमाशों को शरंड दी थी 21 माई की रात को ये तीनों अपने साथियों के साथ धोलू के पास गाउं भूकरका में रुके थे 22 माई की सुबह सबा 5 बजे श्री गंगा नगर के एक जिम में हिस्टी शीटर जॉडन की हत्या करने के बाद भी सभी अपरादी धोलू के पास चले गए थे यहां से अलग-अलग स्थानों के लिए फरार हो गए थाना प्रभारी ने बताया कि हरदीब सिंग संधू, आकाश चोहान और विकरम जीत सिंग को शुकरवाज शाम को न्याईक हिरासत में भेज दिया गया था तीनों की जेल में ही शिनाक्ट परेट करवाई जाएगी इसके लिए सोंवार को अदालत में प्रातना पत्र दे कर शिनाक्ट परेट का आदेश प्राप्त किया जाएगा जोडन हद्यकान में अभी तक अंकित भादू फरार चल रहा है खरीदें सेंसंग स्मार्टफोन और पाएं 9000 रुपे तक का पेटियम कैश पैक M.I.S.I. सभी ब्रेंडन मोबाईल 0% ब्यासपर उपलब शर्ते लागू अकास चारीकॉम 26 ब्लॉप श्रीक गंगानगर फिर हाँ खास खबर में इतना ही फिर हाजिर होंगे कुछ और खबरों के साथ